हेलो दोस्तों, दिल्ली के डिप्टी चीफ मिनिस्टर और एजुकेशन मिनिस्टर manish sisodia, कहने को तो उन्होंने delhi govt के सारे स्कूल्स का इंफ्रास्ट्रक्चर बदल दिया है और दिल्ली में एक एजुकेशन क्रांति ले आए हैं, लेकिन जब manish sisodia गुजरात गए थे इलेक्शन कैंपेन के लिए, तो वहाँ पे एबीवीपी के एक रिपोर्टर ने उनसे bilkis bano के 11 आरोपियों को छोड़े जाने पर एक सवाल पूछ लिया कि इस पे आपका क्या कहना है। तो manish sisodia का bilkis bano के रेपिस्ट को छोड़े जाने पर वही जवाब था जो 99% बॉलीवुड स्टार्स और इंडियन क्रिकेटर्स का होता है।
आपसे एक सवाल और गुजरात में पूछा जा रहा है कि गुजरात में आकर के आप bilkis bano की बात नहीं करते, आप मुसलमानों की बात नहीं करते हैं, ऐसी कोई Soft Hindutva पे चल रही है, आप ये आरोप आप पे लग रहा है।
हम लोग शिक्षा पे चल रहे हैं, स्कूल अस्पताल पे चल रहे हैं, नौकरियों पे चल रहे हैं, हमको इससे मतलब है, जिसको जिससे मतलब है वो उस पर बात कर रहा है।
दोस्तों आइए आज की इस वीडियो में जानने की हम कोशिश करते हैं कि क्या एजुकेशन सिर्फ अपने तक ही रखने से या स्कूल्स की बिल्डिंग्स को ठीक कर देने से इस सोसाइटी में या देश में प्रोग्रेसिव चेंजेस आ सकते हैं। महात्मा गांधी का कहना था, education without courage is like a wax statue, beautiful to look at but bound to melt at the first touch of a hot stove. दोस्तों आपको याद होगा 2011 में एक एंटी करप्शन मूवमेंट की शुरुआत हुई थी जिसे अन्ना आंदोलन के नाम से भी जाना जाने लगा था। उसमें manish sisodia, arvind kejriwal, कुमार विश्वास और प्रशांत भूषण जैसे लोग शामिल थे। उस वक्त कांग्रेस की सरकार केंद्र में भी थी और दिल्ली में भी। वो वक्त इतना बुरा था आम जनता के लिए कि करप्शन की वजह से सब्सिडाइज एलपीजी सिलेंडर तीन सौ निन्यानवे रुपये का मिल रहा था, पेट्रोल तिरसठ रुपये लीटर और डीजल सैंतीस रुपये पचहत्तर पैसे लीटर मिल रहा था। तो आप समझ ही सकते हैं कि आम आदमी और BJP ने मिलकर अब कितनी महंगाई कम कर दी है। दोस्तों राकेश टिकैत वर्सेस अन्ना हजारे के नाम से मैंने एक वीडियो बनाया था। उस वीडियो में आप डिटेल में अन्ना हजारे के आंदोलन को समझ सकते हैं कि कैसे कांग्रेस के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी कर कर कांग्रेस को सत्ता से हटाया गया था। इस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। दोस्तों अगर हम बात करें delhi govt schools infrastructure की, तो ये बिल्कुल सही बात है कि आम आदमी पार्टी की सरकार ने जो पुराने स्कूल्स की बिल्डिंग्स थी या जो जर्जर हालत में थी, उन सारे बिल्डिंग्स को डेमोलिश करके नए बिल्डिंग्स बनाने का काम शुरू किया है और बहुत हद तक दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल्स की बिल्डिंगें बन गई हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या स्कूल्स की बिल्डिंग अच्छी बना देने से सोसाइटी में चेंजेस आ जाएंगे और क्या स्टूडेंट्स सही और गलत का फैसला कर पाएंगे? क्या स्टूडेंट्स के अंदर वो करेज आ पाएगा जिस करेज की बात महात्मा गांधी किया करते थे? आम आदमी पार्टी हमेशा एजुकेशन की बात करती है, लेकिन जहां पर आवाज़ उठाने की बात आती है वहां पर आम आदमी पार्टी उतना ही बोलती है जितना उसके फ़ायदे की बात होती है। क्या औरतों के लिए आवाज़ उठाना या उनकी इज्जत करना ये हमारे एजुकेशन और मॉरल वैल्यूज़ का हिस्सा नहीं है। bilkis bano की 11 आरोपियों को छोड़े जाने के बाद ना ही आम आदमी चीफ और ना ही deputy chief minister Manish Sisodia ने कुछ कहा और ना ही एक भी ट्वीट किया, जबकि 2012 निर्भया केस के वक्त हर रोज़ ये लोग ट्वीट करते थे और सोनिया गांधी के घर का घेराव भी किया था। लेकिन गुजरात में इलेक्शन है और bilkis bano एक मुस्लिम है, इसलिए शायद आम आदमी पार्टी ये सोच रही है कि उसका वोट बैंक न चला जाए। दोस्तों, ऐसे एजुकेशन मिनिस्टर जिनके अंदर खुद ही करेज नहीं है बोलने का, वो बच्चों को क्या एजुकेशन देंगे? और अगर ऐसे बच्चे एजुकेट भी हो गए तो वो नॉर्थ कोरिया के लोगों की तरह हो जाएंगे। नॉर्थ कोरिया कहने को तो डेमोक्रेटिक पीपल्स रिपब्लिक है, लेकिन वहाँ पर बोलने की आज़ादी नहीं है। वहाँ का एजुकेशन सिस्टम वर्ल्ड का बेस्ट एजुकेशन सिस्टम है। वो अपने स्टूडेंट्स को यही सिखाते हैं, bura dekho bura suno, लेकिन उस पर kuch acha mat bolo. ऐसा नहीं है कि आम आदमी पार्टी के लीडर्स ने ये पहली बार चुप्पी साधी है। इससे पहले भी मुस्लिम कम्युनिटी के मुद्दों पर या तो ये चुप रहते हैं या फिर ये मेजॉरिटी को देखते हुए मुस्लिम्स के ख़िलाफ़ बोलते हैं। इसका एग्जाम्पल पूरा देश Covid nineteen, Shaheen Bagh, JMI university protest में देख चुका है। यही वजह है कि लोग आम आदमी पार्टी को BJP की बी टीम और छोटा संघी बोलते हैं। अब सच्चाई क्या है ये तो वही बताएंगे। देश और दुनिया के लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।